Hello students, welcome to our channel. Finally Gujarat University ने एक Circular डिक्लेयर किया है जिसमें अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट वालों की Exam Dates बताई गई है। साथ साथ में बताया है कि कौन सी डेट्स के बीच में आपको आपका एग्जाम फॉर्म जो है वो भरना होगा और उसकी लास्ट डेट कौन सी है और लेट फी भी क्या रहेगी। तो आज के इस वीडियो में मैं इन सभी चीजों के बारे में डिटेल में बताऊंगा, तो ये वाला वीडियो आप लोग आखिरी तक देखिएगा। और साथ साथ में यहाँ पे आप लोग जो Circular है उसमें भी डेट देके रखी है तीस नौ, यानी कि ये डिक्लेयर किया था कल ही तीस तारीख को, तीस सितंबर को। तो आप लोग अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक देके रखी है, वहां से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहले बात करें तो इसमें किन सेम वालों की इंफॉर्मेशन दी है, तो Gujarat University से अगर आप लोग यूजी सेमेस्टर फाइव यानी अंडर ग्रेजुएट जिसमें सारे बैचलर कोर्सेज आ जाते हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन जिसमें सारे मास्टर कोर्सेज आ जाते हैं, तो यूजी सेम फाइव और पीजी सेम फाइव एज पर सीबीसीएस, यानी कि जो आप लोग अगर सेम फाइव और सेम थ्री में हो तो आपका सीबीसीएस लगता है, चॉइस बेस्ड क्रेडिट स्कीम। और अगर यूजी सेमेस्टर थ्री में हो, अंडर ग्रेजुएट में हो, तो आप लोग का लगता है as per NEP 2020 new education policy वाला। तो यहाँ पे बहुत छोटे वर्ड्स में देके रखा है, तो मैं आपको डिटेल में आगे जाके बताता हूं कि क्या क्या है इसमें इंफॉर्मेशन। अगर आप लोग BCom, BBA, BA, BSc, BCA, BRS, BAJMC अगर कर रहे हो तो उन सबकी फॉर्म फीस क्या रहने वाली है। तो बीकॉम की है तीन सौ, बीबीए की है पाँच सौ पचहत्तर, बीए की है तीन सौ, बीएससी की है चार सौ, बीसीए की है पाँच सौ पचहत्तर, बीआरएस पाँच सौ पचहत्तर और बीएजेएमसी की भी पाँच सौ पचहत्तर है। और यहाँ पे इंफॉर्मेशन रेगुलर और एक्सटर्नल दोनों बच्चों के लिए वैलिड रहेगी। आगे बढ़ने से पहले मैं एक और आपको इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अगर आप बीकॉम सेमेस्टर थ्री और बीकॉम सेमेस्टर फाइव में हो तो आप लोग हमारी ऐप को जरूर डाउनलोड करें, जो Playstore पे UGT नाम है और ऐप स्टोर पे my institute नाम है, जहां पे हम बहुत अच्छी तरीके से चार सब्जेक्ट आपको पढ़ाते हैं। वो है corporate account, cost account, stats, taxation sem three में, और बीकॉम सेम फाइव में cost and financial account, management account, stats और बिजनेस लॉ। और इसकी बहुत ही ज्यादा रीजनेबल फीस है two thousand three hundred ninety nine। तो आप लोग जरूर हमारी बैच में जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे प्रोफेशनल faculties पढ़ाते हैं, आपके सारे डाउट्स क्लियर करते हैं, लाइव लेक्चर वगैरह सब कुछ होता है। अगर कोई भी तरह का डाउट होता है तो बच्चे हमारे ऐप पे भी पूछ लेते हैं। तो आप लोग ज्वाइन करिए और आपका सेमेस्टर बहुत अच्छे से क्लियर कीजिए और, और डिस्टिंक्शन से आपका सेम पूरा क्लियर कर दीजिए। तो अगर कोई भी दिक्कत है तो आप इस नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। तो हम आगे बढ़ते हैं हमारे इंफॉर्मेशन पे। तो सेमेस्टर फाइव जो सीबीसीएस में आता है, चॉइस बेस्ड क्रेडिट स्कीम में, उनको अपना फॉर्म भरना रहेगा तीन दस यानी तीन अक्टूबर से लेकर के चौबीस अक्टूबर के बीच में। और अगर आप लोग इस बीच में भर देते हो तो वही आपको रेगुलर फीस पे करनी है। बट अगर आप मिस हो जाता है इस डेट में आपका फॉर्म भरना, तो लास्ट से लास्ट डेट है छह ग्यारह यानी छह नवंबर तक भर देना, जहां पे चौबीस से छह के बीच में आपको पांच सौ रुपए लेट फीस पे करनी रहेगी।
और 6 तारीख के बाद आप फॉर्म नहीं भर सकते। अगर 6 तारीख तक भरा है तो ठीक है, नहीं तो फिर आपका वो चूक जाएगा, नेक्स्ट ईयर आपको एग्जाम देने की रहेगी, ठीक है। और सेमेस्टर 5 की जो Tentative Exam Dates है, अब देखो इसमें बदलाव भी हो सकता है, बट यूनिवर्सिटी ने एक टेंटेटिव यानी कि टेम्पररी एक एग्जाम डेट डिक्लेयर की है, वो है बीस ग्यारह, बीस नवंबर को ये एग्जाम होने वाली है। दिवाली खत्म होते ही इसकी एग्जाम शुरू हो जाएगी 20 तारीख से, ठीक है। और एक और चीज बता दूं कि सीबीएसईएस में जो भी सेमेस्टर 5 में bcom वाले बच्चे, उनको कोई भी दिक्कत है तो आप लोग हमारे ऐप में जुड़ सकते हो। देन बात करें सेम 3 एज पर एनईपी 2020, और यहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है ना वो सबकी कॉमन ही है, ठीक है। तो सेम 3 वालों की फॉर्म डेट है दस दस से लेकर के सात ग्यारह तक, 10 अक्टूबर से 7 नवंबर के बीच में आप फॉर्म भर सकते हो। और इन केस आपका छूट जाता है 7 तारीख तक तो 20 तारीख लास्ट डेट है। अगर इन दोनों के बीच में भरते हो तो 500 रुपए आपकी लेट फीस जो है वो चार्ज करेगी यूनिवर्सिटी। और एक और चीज बता दो कि रेगुलर वाले बच्चे तो कॉलेज में जाकर के फॉर्म भर सकते हैं, बट एक्सटर्नल वालों को ऑनलाइन भरना रहेगा, ठीक है। और इसकी जो Tentative Exam Dates है सेमेस्टर 3 की, वो रहने वाली है 3/12 यानी 3 दिसंबर को इसकी एग्जाम शुरू होगी। तो मैंने आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स दे दी कि फॉर्म फीस कितनी रहने वाली है, साथ साथ में कौन सी डेट के बीच में आपको फॉर्म भरना है और आखिरी डेट क्या है आपके फॉर्म भरने की, और फाइन क्या लगेगा अगर आप लेट हो जाते हो तो, और इसकी एग्जाम डेट कौन सी रहने वाली है। तो सारी डिटेल्स बता दी है। अब मैं आपको ये बैचलर हो गया यानी कि यूजी हो गया, अब मैं पोस्ट ग्रेजुएशन वालों बच्चों के लिए बता देता हूं कि एमए कर रहे हो, एमकॉम कर रहे हो, एमएससी है, एमपीई है, एमएलडब्ल्यू, एमएसडब्ल्यू, एमआरएस, एमडीसी या एमएमसीजे, तो इन सारे बच्चों का जो रेगुलर और एक्सटर्नल चाहे कोई भी कर रहे हो, आपकी फॉर्म फीस जो होने वाली है वो 575 रुपीज है। और ये थोड़ा बहुत एक आध कोर्स में अलग होगी, ज्यादातर कोर्स में सेम फीस है। और यहाँ पे अभी तक सिर्फ और सिर्फ सेमेस्टर 3 का ही डिक्लेयर किया है जो सीबीसीएस में है, ठीक है। सेमेस्टर 1 वाले मास्टर कोर्स के और यूजी का सेमेस्टर 1 उनका कुछ भी डिक्लेयर किया गया नहीं है अभी तक। तो आप लोग को सेमेस्टर 3 वालों को जो फॉर्म है वो भरना रहेगा 3 तारीख से 24 तारीख के बीच में, और यहाँ पे आपको आखिरी से आखिरी डेट है 6 तारीख। इन दोनों के बीच में भरते हो तो वही पांच सौ रुपए लेट फी लगेगी, बट 6/11 के बाद आप फॉर्म नहीं भर सकते। और आपकी जो एग्जाम है वो रहने वाली है 20/11, और ये टेंटेटिव टेम्पररी डेट है जो बदल भी सकती है यूनिवर्सिटी, बट अभी ये मान के चलो प्रिपरेशन आपकी इसके हिसाब से शुरू कर देना। तो यहाँ पे bcom, bba कोई भी कोर्स हो, अंडर ग्रेजुएट या चाहे आप लोग पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हो, आप सबकी एग्जाम एक तो 20 तारीख से होगी और एक होगी 13/12 से। तो बेस्ट ऑफ लक सभी लोग को एग्जाम के लिए। और यहाँ पे मैंने आपको जो भी इंफॉर्मेशन बताई है, अगर आप लोग चेक करना चाहते हो तो ये पूरा जो Circular है उसको डाउनलोड कर सकते हो और उसमें जाकर के चेक कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ऐसे ही वीडियोस हमारी चैनल पे आते रहते हैं, तो आप लोग हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि कोई भी तरह का अपडेट होगा सबसे पहले हम आप तक पहुंचाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये पूरा वीडियो आपको बहुत अच्छे से हेल्पफुल रहा होगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and thank you so much.